कि यह जो कुश्चन आपके सामने है यह एक्चुली किसी फॉर्मली से रिलेट नहीं होता तो तो इस कुश्चन को देखते हैं यहां पर कहा गया है आपसे find the equation of ellipse given that the end of major axis and end of minor axis तो इसको हम क्या करते हैं फिगर से थोड़ा सा समझ लेते हैं देखे यह आपके सामने Cartesian plane है ओके नव दिस जीरो x negative of x upside positive of y and downside negative of y okay now major axis end of major axis देखो जरा major कहा मिलेगा आपको यहां पर क्या दे रखा है axis यहां पर y की value 0 दे रखी है y की value 0 तो y की value 0 means x axis पर है major axis okay नव देखो यहां पर 1,2,3 यह देखो x axis पर y 0 होता है यहां पर value आगई 3 और 0 negative का 3 है तो यह आगया 1,2,3 यहनि के minus 3 और 0 आप याद रखिएगा conic section में अगर कोई चीज की image नहीं बना पा रहे हैं आप तो conic section में formula याद करके करना बहुत कठिन हो जाएगा तो आप क्या करिए image बनाए यह Cartesian plane पर value locate करिए यह जो आपको points दे रखे हैं यह locate करना सीखिए यह देखिए 0 और plus minus 2 तो 0 और plus minus 2 means 1,2 x बराबर 0 है तो y axis पर होगा 0 और 2 और यहाँ पर 1,2 यहाँ पर 0 और minus 2 तो आपको यह साफ साफ एक ellipse की equation देख रही है यह है आपके पास ellipse की कौनसी वाली equation देख रही है आपको आपको देख रही है जिसमें major axis जो है वो कौनसा है x axis है major axis x axis है तो यह case 1 हो गया तो हम लिखेंगे यहाँ से अगर हम comparison करेंगे तो हम comparison कैसे की लिखेंगे हम ऐसे लिखेंगे solution में we know that end of major axis plus minus a और 0 याद रखेगा मैंने हमेशा आपको कहा है major को हमेशा यह बड़ी संक्या को हमेशा a लिजेगा कुछ books के अंदर कभी a लिया गया है कभी b लिया गया है लेकिन आपको एक ही मैंने rule बताया है हर एक type में कोई साभी type कर रहे हो आपको measure हमेशा a लेना है तो compare करने के बाद a is equal to कितना मिल गया आपको 3 देखो compare कि आपने इस question के साथ now end of minor minor axis is equal to 0 0 plus minus b अब minor में b को compare करोगे आप ठीक है ना तो b की value कितने आगया 2 लो जी a आ गया b आ गया we know that the equation equation of ellipse equation of ellipse x square upon a square plus y square upon b square is equal to 1 यह case first है हमारा case first में बड़ी संख्या x के नीचे है तो x square upon me 3 k square plus y square upon me 2 k square is equal to 1 and this is x square upon 9 plus y square upon 4 is equal to 1 is the final answer है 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 हुआ है झाल झाल